हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, welcome to exams originals. तो my self Shubham Giri. Last lecture में मैंने आपको Government of India Act 1919 के बारे में पढ़ाया था। आज हम बात करने वाले हैं Government of India Act 1935 के बारे में। तो कुछ हमने लास्ट वीडियो में कुछ चीज़ें देखी हुई थी, जैसे बाइकेमरलिज्म, डायआर्की, तो उसी में हम आगे बढ़ेंगे, जो इस एक्ट में भी इंट्रोड्यूस किया गया, क्या चेंजेस लाए गए और क्या नए फीचर्स ऐड किए गए जो हमारे एग्जाम के हिसाब से यूज़फुल हो सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ने वाले हैं। देखो, सबसे पहली चीज़ यहाँ पे बोली गई कि एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनाई जाएगी। ऑल इंडिया फेडरेशन बनाई जाएगी जिसमें ब्रिटिश इंडिया भी होगा और प्रिंसली स्टेट्स भी होंगे। अब यहाँ पे सर कंफ्यूजन आता है कि उस टाइम पे तो पूरे ओवरऑल जो इंडिया था उस पे पूरे पे ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे, तो फिर ये क्या हो गया, इनने ये अलग कैसे बोल दिया कि एक ब्रिटिश इंडिया अलग होगा और फिर यहाँ पे प्रिंसली स्टेट्स अलग होंगे, इनका मतलब क्या हुआ? तो यहाँ पे समझने वाली बात यह है, जैसे आपको इस पिक्चर में मैप में दिख रहा होगा, कुछ एरिया यहाँ पे ऐसे हैं जो ब्लू कलर से मार्क्ड है और कुछ एरिया ऐसे हैं जो येलो कलर से मार्क्ड है, ठीक है। तो जो येलो मार्क्ड एरियाज हैं इनको बोला जाता है ब्रिटिश इंडिया। ब्रिटिश इंडिया मतलब कि यहाँ पे जो हमारे ब्रिटेन के लोग थे, जो ब्रिटिशर्स थे, उनका फुल कंट्रोल था, ठीक है, फुल कंट्रोल था इन एरियाज के ऊपर। इन पे कोई भी डिसीजन लेना है, कुछ भी करना है, वो पूरे तरीके से ब्रिटिशर्स करेंगे। फिर सर ये ब्लू वाले एरियाज क्या है? तो ऐसे एरिया जहाँ पे अभी भी कुछ प्रिंसेस हो गए, ठीक है, जो यहाँ पे कोई किंग्स हो गए, तो जिनको हम राजा रजवाड़े बोलते हैं, ठीक है, जो प्रिंसेस किंग्स वगैरह हैं, ये इन एरियाज के हेड थे, अभी ये इन एरियाज पे रूल कर रहे थे, ठीक है, हेड यही लोग थे। इन्होंने बस केवल क्या है, ब्रिटिशर्स जो थे उनकी सुप्रीमेसी को एक्सेप्ट कर लिया था कि भाई माहीबाब आप ही हो हमारे, ठीक है। इन्होंने बोल दिया कि हम आपके अंडर ही काम कर रहे हैं, आप ही हमारे माहीबाब हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे रूलर कौन थे, तो ये प्रिंस और किंग्स वगैरह थे। ब्रिटिशर्स की बस आप बोल सकते हो सुप्रीमेसी या सुजैनिटी इन्होंने एक्सेप्ट कर ली थी, लेकिन एरियाज को रूल ये कर रहे थे। तो इसीलिए मोस्टली यहाँ पे प्रिंसेस रूल कर रहे थे कि जैसे ब्रिटिशर्स ने किसी राजा को हराया, ठीक है, बैटल में, उसके बाद वहाँ पे जो उसका बेटा था उसको यहाँ पे प्रिंस को किंग बना दिया या उस प्रोविंस का हेड बना दिया, इसीलिए इन एरिया को क्या बोला गया, प्रिंसली स्टेट्स। तो ऐसे यहाँ पे ब्रिटिश इंडिया हुआ करता था, प्रिंसली स्टेट्स, ठीक है। ये आप मैप में देख सकते हो। कुछ मेजर अगर हम प्रिंसली स्टेट्स की बात करें।
तो जैसे हैदराबाद, ठीक है, फिर इसके बाद आपका जूनागढ़, कश्मीर, बीच वाले पार्ट में अगर हम देखें तो उस टाइम पे जो हमारा सेंट्रल इंडिया का पार्ट था, ठीक है, जिसमें भोपाल आया करता था, तो ये भोपाल वाला पार्ट, ये कुछ एरियाज ऐसे हैं जिन्होंने जब हमें इंडिपेंडेंस मिली 47 में तो इन्होंने इंडिया को ज्वाइन करने में भी नाटक दिखाया। क्यों किया? क्योंकि ये प्रिंसली स्टेट्स थे तो इनके पास पावर थे। देखो जो ब्रिटिश इंडिया वाला पार्ट था वो तो डायरेक्टली हमने ईजिली मैनेज कर लिया। प्रॉब्लम इन्हीं एरियाज पे हुई जहाँ पे राजा रूल कर रहे थे। जैसे यहाँ पे कौन था, तो राजा हरि सिंह थे, हैदराबाद में यहाँ का नवाब था, जूनागढ़ में नवाब थे, तो ये लोग इंडिया को ज्वाइन करने से मना कर रहे थे। तो ऐसे ही 1935 में बोला कि एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनाई जाएगी जिसमें ब्रिटिश इंडिया के भी लोग होंगे और प्रिंसली स्टेट्स में जो भी स्टेट्स आ रहे हैं वो सारे भी होंगे। लेकिन इसमें क्या बोला गया कि जो ब्रिटिश इंडिया वाला पार्ट है, मीन्स सर जो यहाँ पे येलो कलर से मार्क्ड है इस पूरे मैप में, उसके लिए तो ये कंपल्शन है कि आपको तो ज्वाइन करना ही करना है वो फेडरेशन, ठीक है, इनको कोई ऑप्शन नहीं दिया गया, इनको तो ज्वाइन करना ही था। लेकिन जो प्रिंसली स्टेट्स थे इन राजाओं को ये ऑफर दिया गया कि आप चाहो तो इसको ज्वाइन कर सकते हो, चाहो तो नहीं करो, it's not compulsory to join the all India federation. अब जब कंपल्शन नहीं है तो उस टाइम पे जो राजा लोग थे वो बहुत ज़्यादा लीनिएंट थे, तो उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। तो एक कुछ इन्हें मिनिमम नंबर चाहिए था कि जिसके बेसिस पे ऑल इंडिया फेडरेशन बनाई जा सके, लेकिन प्रिंसली स्टेट्स ने उसमें ज़्यादा कुछ इंटरेस्ट दिखाया नहीं, उन लोगों ने ज्वाइन किया नहीं। तो प्रिंसली स्टेट्स के सपोर्ट के कम सपोर्ट्स की वजह से ये जो ऑल इंडिया फेडरेशन है ये कभी बन ही नहीं पाई। तो अनाउंस किया था कि बनाएंगे 35 में, लेकिन कभी बनी नहीं। तो पहला मेजर फीचर इसका ये हो गया। <coughs> सॉरी, सेकंड अगर मेजर फीचर की बात करें तो लास्ट एक्ट में हमने देखा था कि ये प्रोविंस लेवल पर डायआर्की लेके आए, ठीक है, प्रोविंस लेवल पर डायआर्की लेके आए जिसमें पावर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, एक तो रिजर्व लिस्ट बना दी थी, दूसरी ट्रांसफर लिस्ट बना दी। तो फिर बाद में जैसे उसमें हमने देखा था कि 10 साल बाद उस एक्ट का रिव्यू होना था, उसके लिए साइमन कमीशन बनाया। तो साइमन कमीशन ने बोला कि सर ये डायआर्की खत्म कर दो, ये प्रॉब्लम कर रही है। तो साइमन कमीशन की बात मान के डायआर्की जो थी उसको प्रोविंस लेवल पर खत्म कर दिया गया। तो प्रोविंशियल लेवल पे डायआर्की खत्म हो गई। अब डायआर्की खत्म हुई तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, तो जितनी प्रोविंसेस थी उनको और ऑटोनॉमी प्रोवाइड की गई, उनको और पावर्स दिए गए। तो इस कंसेप्ट को हमने बोला प्रोविंशियल ऑटोनॉमी, प्रोविंसेस को पावर देना, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। तो सबसे पहले तो हमने यहाँ पे क्या बोल दिया कि जो एग्जीक्यूटिव रहेगी उसका हेड अब गवर्नर होगा। जैसे प्रेजेंट में हमारे यहाँ पे जो स्टेट्स हैं या जो अलग-अलग राज्य हैं इनमें जो एग्जीक्यूटिव होती है इसका हेड कौन होता है? तो अभी प्रेजेंट में एग्जीक्यूटिव का हेड होता है आपका सीएम, चीफ मिनिस्टर। तो ऐसे ही यहाँ पे बोल दिया कि जो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव होगी उसका हेड होगा गवर्नर। अब जैसे ही यहाँ पे चीफ मिनिस्टर अकेला तो सब कुछ कर नहीं सकता है, तो उसको असिस्ट करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, अलग-अलग मंत्री होते हैं, उनको अलग-अलग मंत्रालय दिए जाते हैं। तो ऐसे ही हमने बोला कि यहाँ पे गवर्नर को असिस्ट करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगी और बहुत सारी मिनिस्ट्रीज भी होंगी। अब सीएम कोई गलत डिसीजन ना ले तो इसके लिए हमने क्या है पीछे विधानसभा बना के रखी है, लेजिस्लेचर, तो वहां पे नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा सकता है कि अगर वहां पे कोई भी गलत काम किया, अपोजिशन इनके अगेंस्ट नो कॉन्फिडेंस मोशन लाएगी, वो मोशन पास हुआ, सरकार गिरी, सीएम को रिजाइन करना पड़ेगा। तो सेम कंसेप्ट सर यहाँ पे भी रखा गया कि जो मिनिस्टर्स रहेंगे वो हाउस के लिए रेस्पॉन्सिबल रहेंगे, जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर रहेगी इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी उसके लिए रहेगी, और अगर यहाँ पे ये अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी इंश्योर नहीं कर रहे हैं तो उस केस में जो लेजिस्लेचर है उसको ये पावर दिए गए कि वो इनको हटा सकती है। इसके अलावा ब्रिटिश, देखो रूल तो हम पे कौन कर रहे थे, ब्रिटिशर्स, तो अल्टीमेट पावर तो फिर ब्रिटिशर्स के पास ही होना है। तो जैसे अभी क्या है, अल्टीमेट पावर किसके पास है, सेंटर गवर्नमेंट के बाद, कि कभी भी प्रेसिडेंट रूल लगा देंगे, ठीक है, जो स्टेट की सरकार है उनको हटा देंगे, इलेक्शन कराना है कैसे कराना है क्या, वो पूरा प्रोसीजर सेंटर के हाथ में या पार्लियामेंट डिसाइड करता है। तो उस टाइम पे भी ये जो पावर था, तो उस टाइम पे सेंट्रल अथॉरिटी कौन थी, ब्रिटिश। तो ये पावर किसको दे दिया, ब्रिटिशर्स को, कि ब्रिटिशर्स जब भी चाहें तो जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उसको सस्पेंड कर सकते हैं, ठीक है, कि वहां का जो गवर्नर और उसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है इनको हटाया जा सकता है। जैसे अभी फिलहाल में केंद्र सरकार जो हमारी है, सेंटर गवर्नमेंट है, जैसे मोदी जी है अभी सेंटर में, ठीक है, तो मोदी जी चाहें तो स्टेट लेवल की जो सरकार है उनको हटा सकते। प्रेजेंट में हमारे पास डेमोक्रेसी है, अगर हटाएंगे तो ये सरकारें कोर्ट पहुंच जाएंगी। उस टाइम पे ऐसा कुछ नहीं था, अपने मन से हटा देते थे। जैसे हमारे केस में ही देखें, जो नाइन्टीज का एरा है या उसके पहले वाला, जब भी सेंटर में गवर्नमेंट चेंज होती थी स्टेट में हटा देते थे। आपने एमपी की पॉलिटी पढ़ी होगी तो एमपी की पॉलिटी में बीच-बीच में आपने ऐसा देखा होगा, सेंटर में कांग्रेस आई तो स्टेट में कांग्रेस आ गई, अगर बीजेपी की गवर्नमेंट है तो हटा दी, सेंटर में बीजेपी आई तो स्टेट की आपकी कांग्रेस सरकार हटा दी। तो ये सब चलता रहता था। बाद में डेमोक्रेसी होने की वजह से कोर्ट्स ने बीच में इंटरफेयर किया कि नहीं, आप बिना किसी लॉजिक के ऐसे नहीं हटा सकते हो। तो अब वो चीज़ इतनी स्मूथ नहीं है, लेकिन इनके पास फ्री पावर थे कि ब्रिटिशर्स कभी भी चाहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट को हटा सकते हैं।
अब पहले भी मैंने बताया डायआर्की आई थी, लेकिन उस टाइम पे कैसी आई थी, प्रोविंसेस पे। इस बार जो डायआर्की लाई गई है वो सेंटर लेवल पे लाई गई है, ठीक है। तो इस चीज को अच्छे से याद रखना, जो एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं वो आपको ऐसे ही कंफ्यूज करते हैं कि वो लिख देगा डायआर्की स्टेट लेवल आपकी यहाँ पे प्रोविंस लेवल पे आई 1935 में, तो ये गलत हो जाएगा। नहीं सर, प्रोविंस लेवल पे आई थी 1919 में और सेंटर लेवल पे आई 1935 में। डायआर्की में क्या होता था, पावर डिवाइड होता था रिजर्व और ट्रांसफर लिस्ट में, तो वहां पे कहाँ हो रहा था, प्रोविंस में डिवाइड, तो यहाँ पे वही पावर अब सेंटर में डिवाइड कर दिया। सेंटर में दो लिस्ट बना दी, एक रिजर्व लिस्ट और एक ट्रांसफर लिस्ट। वहां पे क्या हो रहा था, एक गवर्नर रहेगा, उसके साथ कुछ काउंसलर्स रहेंगे और ट्रांसफर्ड वाले में कुछ मिनिस्टर्स रहेंगे जो उसको हेल्प कर रहे थे। सेम यहाँ पे है, बस गवर्नर की जगह यहाँ पे गवर्नर जनरल हो गया, ठीक है। गवर्नर जनरल उसको हेल्प करने के लिए तीन काउंसलर होंगे जिनको अपॉइंट भी गवर्नर जनरल करेगा, ठीक है। तो ये रिजर्व लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट्स होंगे उसको रेगुलेट करेंगे। अब जैसे यहाँ पे हो रहा था ना कि रिजर्व लिस्ट में इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट थे और लेजिस्लेचर की कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, यहाँ पे अकाउंटेबल बनाया ही नहीं था कि लेजिस्लेचर कुछ कर ही नहीं सकती थी। सेम इनने यहाँ पे किया कि ये लेजिस्लेचर के लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं होंगे। इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आप देख सकते हो, जैसे इंडिया का defence, external affair, press, police, taxation, justice, power resource और ट्राइबल अफेयर्स, जितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो सब इनने रिजर्व में रख ली। अब ट्रांसफर वाले में बची कुची चीजें डालेंगे जो इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप बोल दोगे कि सर लेजिस्लेचर के लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो सेम यहाँ पे पिछली बार जैसा किया, यहाँ पे बोल दिया गवर्नर जनरल जो रहेंगे उनके साथ एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की टीम होगी। वो टीम क्या रहेगी, रेस्पॉन्सिबल रहेगी लेजिस्लेचर के लिए कि कोई भी अगर काम करते तो उसका जवाब लेजिस्लेचर में देना पड़ेगा। तो ऑब्वियस सी बात है, ब्रिटिशर्स हम पे रूल करने आए थे, एक्सप्लॉइट करने आए थे, तो यहाँ पे ऐसे ही सब्जेक्ट रखेंगे जो उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसीलिए local government, forest, education, health, इस टाइप के जो सब्जेक्ट है उनको डाल दिया ट्रांसफर लिस्ट में। एक कंडीशन और यहाँ पे याद रखना कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर इन्होंने बोला इनको असिस्ट करने के लिए होंगे, तो इनका मैक्सिमम नंबर था दस, कि दस से ज़्यादा नहीं हो सकते, तो यहाँ पे तीन और यहाँ पे दस। इसके बाद गवर्नर जनरल को स्पेशल पावर दिए कि अगर वो चाहे तो ट्रांसफर लिस्ट के सब्जेक्ट में भी इंटरफेयर कर सकता है, ठीक है। इसके बाद बोला गया बाइकैमरलिज्म। अब वहां पे बाइकैमरलिज्म कहाँ आया था, तो सर सेंट्रल लेवल पे बाइकैमरलिज्म आया था 1919 के एक्ट में। यहाँ पे आया प्रोविंसेस में, जैसे आज के टाइम पे अलग-अलग जो स्टेट्स है, जैसे यूपी हो गया, कर्नाटक हो गया, इनमें दो हाउसेस हैं, तो ऐसे ही यहाँ पे भी बाइकैमरलिज्म लाके जो प्रोविंसेस थी उनमें दो हाउस का कंसेप्ट लाया। वहां पे लोअर अपर हाउस थे, तो यहाँ पे भी लोअर हाउस है, अपर हाउस है। वहां पे कैसे थे, तो लोकसभा और राज्यसभा जैसे। तो यहाँ पे अभी हम जैसे देखें तो स्टेट वाले को तो हम लोकसभा राज्यसभा नहीं बोलते, उसको हम विधानसभा विधान परिषद बोलते हैं ना, आपकी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, तो ऐसे यहाँ पे भी नाम चेंज किए गए, काउंसिल ऑफ स्टेट्स और फेडरल असेंबली, ठीक है। तो ये दो हाउसेज यहाँ पे बनाए गए। Federal assembly was a lower house and council of state was upper house. Federal assembly का जो टेन्योर था वो फाइव ईयर था कि इसमें जो भी मेंबर्स आएंगे वो पाँच साल के लिए, जैसे आज हमारे सांसद होते या विधायक बोलेंगे हम, सॉरी, तो जैसे आज विधायक होते हैं पाँच साल के लिए, तो ऐसे ही फेडरल असेंबली में जो मेंबर्स होंगे ये फाइव ईयर्स का टेन्योर रहेगा। अब यहाँ पे चाहे फेडरल असेंबली हो चाहे काउंसिल ऑफ स्टेट हो, दोनों में प्रिंसली स्टेट्स के भी रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे। प्रिंसली स्टेट्स हम पहले ही देख चुके हैं जहां पे राजा या प्रिंसेस रूल कर रहे हैं और ब्रिटिशर्स की सुप्रीमेसी एक्सेप्ट कर ली है। ऑब्वियस सी बात है कि अब यहाँ पे किंग आ रहा है और प्रिंसेस आ रहे हैं, तो सर ये इलेक्शन तो नहीं कराने वाले। तो प्रिंसली स्टेट से जो मेंबर्स आते थे वो कैसे होते थे, नॉमिनेटेड, कि जो वहाँ का रूलर्स है वो अपने पसंद के जो भी ऑफिसर्स हैं उनको भेजता था, ठीक है। तो यहाँ पे नॉमिनेटेड मेंबर्स आते थे, यहाँ पे इलेक्टेड मेंबर्स नहीं थे, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो रिप्रेजेंटेटिव थे ब्रिटिश इंडिया के, ठीक है, तो ब्रिटिश इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव थे वो इलेक्टेड रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ मेंबर का तो इलेक्शन हो रहा था वो ठीक है काउंसिल में, कुछ मेंबर्स नॉमिनेट भी हो रहे थे। जैसे अभी प्रेजेंट में आप देखो राज्यसभा में कुछ मेंबर्स का इलेक्शन होता है और जैसे दस बारह मेंबर्स आपके ऐसे होते हैं जिनको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। इवन ये हमारे यहाँ पे जो अभी काउंसिल होती है, स्टेट की जो काउंसिल होती है जिसको हम विधान परिषद बोलते हैं, उसमें भी ये कंसेप्ट है कि कुछ मेंबर्स यहाँ पे इलेक्ट होके आएंगे और कुछ को जो स्टेट का गवर्नर रहेगा वो नॉमिनेट करेगा, जैसे कोई आर्ट फील्ड का है, साइंस का है, तो ऐसे यहाँ पे भी एक क्लॉज डाला गया कि कुछ गवर्नर जनरल के द्वारा नॉमिनेट होंगे। तो अब ये जो छह यहाँ पे प्रोविंसेस का कंसेप्ट है ये कहाँ कहाँ लाया गया, ठीक है, बाइकैमरलिज्म का जो कंसेप्ट है कौन कौन सी प्रोविंसेस में लाया गया, तो सर बंगाल में, मद्रास में, बॉम्बे में, बिहार में, असम में और यूपी में, जिसमें से आप देखो तो यूपी में तो अभी भी ये फॉलो हो रहा है, बॉम्बे प्रेजेंट में महाराष्ट्र के फॉर्म में आ गया तो वहां पे भी ये फॉलो हो ही रहा है, ठीक है। तो कुछ स्टेट्स ऐसे जो अभी भी डुअल हाउसेस के साथ चल रहे हैं। इसके बाद इन्होंने क्या बोला कि ओवरऑल जो पावर है, जैसे हमने बोला कि यहाँ पे रिजर्व लिस्ट में डिफेंस था, फिर हमने बोला लॉ एंड ऑर्डर है, तो इन्होंने ऐसे जो अलग अलग सब्जेक्ट्स थे इनको भी डिवाइड कर दिया कि इन्होंने बोला कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिनको पूरे तरीके से प्रोविंसेस इन पे क्या कर सकती है, लॉ बना सकती है। कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिन पर जो सेंटर है वो लॉ बना सकता है।
या फेडरेशन लॉ बना सकती है। फिर इसके बाद कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे रहेंगे जिन पे दोनों लॉ बना सकते हैं। इनके अलावा अगर कोई सब्जेक्ट बच गया है तो उस पे वायसरॉय कानून बनाएगा या वायसरॉय के पास पावर होंगी, वो डिसाइड करेगा कि इसका क्या करना है। तो जैसे डिफेंस, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया के लिए था, तो इसको डाल दिया फेडरल लिस्ट में। इसी कंसेप्ट को हमने आज़ादी के बाद भी अपने संविधान में डाला, कहाँ पे? सेवेंथ शेड्यूल में, ठीक है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ शेड्यूल में हमने तीन पार्ट में सब्जेक्ट्स को डिवाइड कर दिया। फेडरल लिस्ट को आज हम जानते हैं यूनियन लिस्ट के नाम से, ठीक है। प्रोविंशियल लिस्ट को आज हम जानते हैं स्टेट लिस्ट के नाम से, और कॉन्करेंट तो कॉन्करेंट ही है। रेसिडरी पावर जो उस टाइम पे वाइसरॉय के पास थे, आज वो रेसिडरी पावर्स किसके पास है? पार्लियामेंट के पास, ठीक है। तो आज वो रेसिडरी पावर्स हमने दे दिए हैं पार्लियामेंट को। तो इस तरीके से चार टाइप से आपकी लिस्ट बनाएँगी और ऐसे पावर्स को डिवाइड, सॉरी सब्जेक्ट्स को डिवाइड किया गया किन पे कैसे कानून बनेंगे। फिर बोला गया कि एक फेडरल कोर्ट एस्टेब्लिश किया जाएगा, जैसे सुप्रीम कोर्ट है ना, कि जो पूरे तरीके से आपके सेंटर और स्टेट के बीच में झगड़े हो रहे हैं, सेंटर सेंटर के सॉरी स्टेट स्टेट के बीच में अगर झगड़ा हो रहा है तो उनसे डील करता है। तो ऐसे ही बोला गया एक फेडरल कोर्ट होगा ऑल ओवर इंडिया लेवल पे, जो कहाँ बनेगा? दिल्ली में। तो फेडरल कोर्ट एक एस्टेब्लिश किया जाएगा दिल्ली में, जिसका मेन काम क्या होगा कि अगर दो प्रोविंसेस आपस में झगड़ रही हैं तो उनके डिस्प्यूट को सॉल्व करना, प्रोविंस और सेंटर आपस में झगड़ रहे हैं तो उनके डिस्प्यूट्स को भी सॉल्व करना। तो ये इसका मेन काम था। इसमें बोला गया कि सर एक इसमें चीफ जस्टिस होगा और मैक्सिमम छह जजेस हो सकते हैं, तो वन प्लस सिक्स मैक्सिमम मतलब सात इसमें जजेस हो सकते हैं, वन सीजेआई और सेवन अदर जजेस। पहली बार इस एक्ट में डायरेक्ट इलेक्शन कराने की बात की गई, ठीक है। तो जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि इंडिया में डायरेक्ट इलेक्शन कंडक्ट कराने की बात पहली बार कब की गई थी या कब इंट्रोड्यूस किया गया था, तो sir government of India act 1935 ने पहली बार डायरेक्ट इलेक्शन की बात की। फिर इंडिया में उस टाइम पे रेलवे बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुका था, ठीक है, बहुत सारी रेल लाइंस बिछाई जा चुकी थी। तो रेलवे को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे एक फेडरल रेलवे अथॉरिटी भी बनाई गई, ठीक है। फेडरल मतलब सेंट्रल लेवल पे एक रेलवे अथॉरिटी बनाई गई जो इंडियन रेलवेज को कंट्रोल करेगी। उसके बाद यहाँ पे मनी सप्लाई ट्रेड अच्छा खासा हो रहा था, तो हमारे देश का जो यहाँ पे बैंकिंग सिस्टम है या पूरे तरीके से जो मनी सप्लाई है उसको रेगुलेट करने के लिए बोला गया कि एक सेंट्रल बैंक को एस्टेब्लिश किया जाएगा जिसका नाम दिया गया RBI, reserve bank of India.
तो यहाँ पे बोला गया आरबीआई बनाया जाएगा। प्रेजेंटली अगर हम बात भी करें तो आरबीआई कौन से एक्ट के थ्रू बना? आरबीआई एक्ट 1935, ठीक है। तो आरबीआई इसी एक्ट के बाद बोला गया था और फिर वहां पे आरबीआई एक्ट लाया गया। इसके बाद बोला गया कि तीन लेवल पे आपके पब्लिक सर्विस कमीशंस बनेंगे रिक्रूटमेंट कराने के लिए, क्योंकि इस टाइम तक सिविल सर्वेंट जो थे वो इंडियंस बनने लगे थे। तो इन्होंने बोला एक फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन होगा, एक प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन होगा और एक ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन होगा। फेडरल को ही आज हमने रिप्लेस कर दिया union public service commission UPSC, provincial को स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसमें अगर हम बात करें एग्जाम्पल के लिए MPPSC Madhya Pradesh public service commission. Joint मतलब दो स्टेट्स एक साथ एग्जाम कराना चाह रहे हो या रिक्रूटमेंट करना चाह रहे हो या दो से ज़्यादा, तो उनके लिए जब कभी सेंटर वो कमीशन बनाता है तो उसको ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन बोलते हैं। तो इसका पहला, पहली बार जो कंसेप्ट निकल के आया वो कहाँ से, तो sir government of India act ने बोला कि ये तीन टाइप के कमीशंस होंगे। इसके बाद इन्होंने क्या बोला, जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन थी, जो सेपरेट इलेक्टोरेट हमने देखा 1909 में आया, तो पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट आया 1909 में। इसमें बोला जो मुस्लिम कम्युनिटी के मेंबर्स हैं वो केवल मुस्लिम को ही इलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे काउंसिल में किसी मुस्लिम मेंबर को जाना है तो इसके लिए वोट केवल मुस्लिम कम्युनिटी के ही लोग कर सकते हैं और दूसरी कम्युनिटी के लोग नहीं करेंगे। हमने बाद में देखा 1919 का एक्ट आया तो इन्होंने जो आपके यूरोपियंस थे और एंग्लो इंडियंस थे उसको भी इस लिस्ट में शामिल कर लिया, उन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया था, जैसे क्रिश्चियंस को भी दिया। अब इन्होंने क्या किया, जो डिप्रेस्ड क्लासेस थी, ठीक है, जिन फेमसली हम इनको शेड्यूल कास्ट भी बोल सकते हैं, तो डिप्रेस्ड क्लासेस या शेड्यूल कास्ट, अब उनको सेपरेट इलेक्टोरेट दिया, ठीक है, कि अगर किसी एससी मेंबर को जाना है, नॉमिनेट होना है या इलेक्ट होना है काउंसिल के लिए, तो उसमें जो वोटिंग करेगा वो केवल एससी कम्युनिटी ही करेगा, उसके अलावा कोई वोट नहीं कर सकता है। यहाँ तक तो फिर भी ठीक था कि सेपरेट इलेक्टोरेट अगर हम बात करें तो 1909 में मुस्लिम लीग की एक डिमांड थी कि जब बंगाल पार्टीशन नहीं हुआ तो इनने डिमांड रखा था कि हमें कुछ तो फायदा दो, तो इन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया। इवन हमें क्रिश्चियंस, यूरोपियंस, एंग्लो इंडियंस का भी समझ में आता है बिकॉज वो ब्रिटिशर्स के साथ ही मिले हुए थे, ठीक है। डिप्रेस्ड क्लास का भी हमें यहाँ पे समझ में आया, पूना पैक्ट हुआ वो सब, तो उस टाइम पे डिप्रेस्ड क्लास नाराज थे क्योंकि सोसाइटी में उनके अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन और डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा था। लेकिन वोमेन और लेबर ने तो कोई मूवमेंट ही नहीं चलाया।
उनने कभी इस चीज़ की डिमांड ही नहीं की कि हमें सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए। लेकिन ब्रिटिशर्स की पॉलिसी क्या थी सर? डिवाइड एंड रूल की। तो इंडिया को पूरे तरीके से आप बांटना चाह रहे हो, तो इसीलिए आपने क्या किया, वुमेन और लेबर को भी अब सेपरेट इलेक्टोरेट प्रोवाइड कर दिया। मतलब एक घर में दस लोग हैं और आपने बोल दिया कि हमने दस अलग अलग कम्युनिटी बना दी, अब दस लोग अलग अलग लोगों को वोट देने जा रहे हैं, ठीक है। कि जैसे एक कॉलोनी में एक एससी है, एक वुमेन है, वहाँ पे एक लेबर है, एक सिख है, एक मुस्लिम है, तो सब एक एक को ही वोट दे रहे हैं, बाकी को दे ही नहीं पा रहे क्योंकि आपने ये फिक्स कर दिया। तो अपनी अपनी कम्युनिटी के बस लीडर्स यहाँ पे चूज कर रहे हैं। लास्ट टाइम हमने देखा था Government of India Act 1858 में एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोस्ट बनाई थी। उसी टाइम पे क्या बोला था कि ये भाई जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रहेगा, ये जो बंदा या जो भी बंदी रहे इस पे, इसको सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। अब ये थोड़े से एंटी फीमेल हुआ करते थे, तो कभी कोई लड़की को तो इनने अपॉइंट किया नहीं, ठीक है। और वेस्टर्न वर्ल्ड जो है अपने आप में एक अचीवमेंट सेलिब्रेट करता है कि हम फेमिनिस्ट हैं, लेकिन इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल यही है कि यूएसए जो वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी, आज तक कोई फीमेल प्रेसिडेंट नहीं दे पाया, ठीक है। तो उस टाइम पे भी यही था कि केवल मेल मेंबर्स पे ही फोकस रखते थे। तो ऐसे ही 1858 में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोजीशन बनाई और बोला इस पोजीशन पे जो भी बंदा आएगा उसको सपोर्ट करने के लिए कि वो अपने डिसीजंस ले सके, एक काउंसिल बनाई जाएगी कि ये काउंसिल में कुछ मेंबर्स होंगे वो इसको सपोर्ट करेंगे। तो इस काउंसिल को finally Government of India Act 1935 में ख़त्म कर दिया, बोले अब इस काउंसिल की ज़रूरत नहीं है, इसको ख़त्म करो, ठीक है। तो इसको टाटा बाय बाय बोल दिया कि भाई आप जा सकते हो। इसके बाद इन्होंने कुछ रीऑर्गेनाइजेशन भी किए, जैसे जो यहाँ पे बॉम्बे वाला आपका एरिया था, ठीक है, पुराने मैप में अगर हम देखें तो ये आपकी बॉम्बे वाला एरिया है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है आपका यहाँ पे, ये बॉम्बे वाला पूरा एरिया है, ठीक है। तो ये जो बॉम्बे वाला पूरा एरिया था, इसमें से सिंध वाले पार्ट को काट के अलग कर दिया, ठीक है। तो सिंध को अलग कर दिया बॉम्बे प्रेसिडेंसी में से। बिहार और उड़ीसा पहले एक एरिया हुआ करता था, तो इसको स्प्लिट करके अलग कर दिया। बर्मा जो म्यांमार वाला जो अपर पार्ट है, अपर म्यांमार वाला जो रीजन है, उसको बर्मा बोला जाता था, पहले वो इंडिया का ही पार्ट हुआ करता था, तो बर्मा को इंडियन कॉलोनी से अलग कर दिया। इसके बाद गल्फ ऑफ एडेन वाला एरिया आप सबने ये देखा होगा, यहाँ पे ये जो यमन ओमान के आसपास वाला जो एरिया आ जाता है इसको बोलते हैं एडेन, ठीक है। तो ये जो गल्फ ऑफ एडेन वाला एरिया था, पहले ये इंडियन जो ब्रिटिश इंडिया हुआ करता था इसका ही पार्ट था, यही लोग इसको रेगुलेट करते थे, लेकिन बाद में इसको क्या है एक सेपरेट कॉलोनी बना दिया गया और इसको एक क्राउन कॉलोनी बनाया।
क्राउन कॉलोनी मतलब कि डायरेक्ट इसको रूल करेगी कौन? क्वीन, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वीन के अंडर ये रहने वाला है, तो इसको एक क्राउन कॉलोनी बना दिया गया। तो इस तरीके से कुछ स्टेट्स भी हैं जिनका रीऑर्गेनाइजेशन किया गया। तो ये हमारा पूरा एक्ट था, Government of India Act 1935। I hope आपकी जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी क्लियर हो गई होंगी, आपके मन में कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। और according to me I think मैंने सारे पॉइंट्स इसमें कवर अप कर लिए हैं। एक दो पॉइंट्स छोटे मोटे कहीं छूट जाते हैं तो स्टैंडर्ड बुक्स आपको पता है वो आपको पढ़ना ही है, तो थोड़ा बहुत आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर भी इसमें अगर आपको कोई कंसेप्ट समझ में नहीं आया है या किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में उसको लिख सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, जितना ज़्यादा हो सके उतना लाइक करो और एस्पिरेंट्स को भी इस चीज़ों की हेल्प मिल सके तो जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करो। आपके जो व्हाट्सअप ग्रुप्स हैं, फेसबुक पेजेस हैं, हर जगह इस वीडियो को शेयर करो। और अभी तक आपने EXAM ORIGINALS के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करो। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।